So hello and welcome you all, I am Rohit from Mahajan Trader. So guys, आज हम बात करेंगे BHEL के बारे में। सो गाइस, BHEL में अगर देखा जाए तो आगे क्या होगा, तो इस वीडियो को पूरा देखना गाइस, इसमें मैं बताने वाला हूँ। सोमवार को बड़ा धमाका हो सकता है और शेयर बेचने की गलती बिल्कुल भी मत करना, क्योंकि स्टॉक में अब बुल रन में भागने की काबिलियत दिखाई दे रही है और बस अगर ब्रेकआउट अगर स्टॉक में मिल जाता है ना गाइस, तो बिल्कुल यहाँ पर एक बड़ी तेज़ी आ सकती है। तो किस पर्टिकुलर लेवल से स्टॉक बढ़ना स्टार्ट होगा और कहाँ पर हमें करना है बाइंग, काफ़ी कुछ बातें होंगी इस वीडियो में, तो वीडियो को एंड तक देखना। और गाइस, अगर अभी तक आपने मेरे चैनल the Mahajan trader को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ गाइस चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना फॉर शेयर्स के अपडेट्स के लिए, शेयर्स की latest news के लिए। तो करते हैं वीडियो को स्टार्ट और चलते हैं BHEL के ऊपर। सो गाइस, बात कर रहे हैं BHEL के बारे में, जिसका पूरा नाम है bharat heavy electricals limited. Bharat heavy electricals limited इक्यावन रुपये पिचासी पैसे के लेवल पे कर रहा है ट्रेड। ज़ीरो पॉइंट अस्सी पैसे तक स्टॉक में तेज़ी हमें देखने को मिल रही है। वन पॉइंट फिफ्टी सेवन परसेंट के हिसाब से स्टॉक ऊपर की ओर बढ़ता हुआ नज़र आ रहा है। तो देखना होगा कि स्टॉक में आगे क्या होता है, किस बेसिस पे आगे भी रन करता है। तो गाइस, यहाँ पर फर्स्ट ऑफ ऑल हम बात करेंगे इसके मंडे के लेवल्स के बारे में, तो चलते हैं यहाँ पर इसके चार्ट पे। सो गाइस, आ गए हैं BHEL के चार्ट के ऊपर और यहाँ पर अगर देखा जाए तो यहाँ पे मंडे के दिन धमाका हो सकता है। धमाका तभी होगा जब ये इस पर्टिकुलर लेवल यानी इस ऊपर के जो लेवल है इसे ब्रेक कर देता है। इसे अगर इसने ब्रेक कर दिया बावन रुपये के आसपास का जो लेवल है बावन रुपये तीस पैसे, तो यहाँ से एक बड़ा मोमेंटम आ सकता है गाइस, क्योंकि स्टॉक में अगर आप देखोगे तो यहाँ से स्टॉक ने बिल्कुल एक कंसिस्टेंट तरीके से सपोर्ट लेता हुआ ऊपर की ओर जा रहा है। यहाँ पर गैप अप हुआ था, उसे भी फील इसने कर दिया है। तो इसका मतलब यहाँ पर तो एक क्लियर दिखाई दे रहा है कि स्टॉक अभी बढ़ेगा ही बढ़ेगा और आने वाले टाइम में जो बड़े टाइम फ्रेम पे आने वाले टाइम में स्टॉक कितना ऊपर जाएगा वो बड़े टाइम फ्रेम पर मैं बताने की कोशिश करने वाला हूँ। और यहाँ पर तो यहाँ पर क्लियर है गाइस कि स्टॉक अभी बढ़ेगा ही बढ़े, क्योंकि यहाँ से ब्रेकआउट के बाद स्टॉक में ऊपर की रैली क्लियर देखने को हमें मिल रही है। तो मंडे के लिए आप ट्रेड प्लान कर सकते हो यहाँ पर ऊपर अगर ब्रेकआउट मिलता है तो। सो गाइस, बढ़ते हैं अब आगे।
बड़े टाइम फ्रेम पर डिस्कस कर लेते हैं। बड़ा टाइम फ्रेम पर हम यहाँ पर बात करेंगे डे वन टाइम फ्रेम पर। डे वन टाइम फ्रेम पर स्टॉक में क्या हो सकता है गाइस, तो यहाँ पर अगर देखा जाए तो रेजिस्टेंस लेके स्टॉक नीचे की ओर आ रहा है। कई बार इसने इस पर्टिकुलर लेवल पे रेजिस्टेंस लिया है, कई बार स्टॉक इसी जगह रेजिस्टेंस लेके नीचे की ओर आया है। तो यहाँ पर स्टॉक ने एक सपोर्ट लिया है इस लेवल पे। तो ये इम्पोर्टेंट क्यों है, ये सपोर्ट लेवल इम्पोर्टेंट क्यों है, आगे मैं वीडियो में बताऊंगा। और गाइस यहाँ पर अगर देखो इस लेवल पे अगर ब्रेकआउट मिल जाता है तिरपन रुपये या चौपन रुपये के आसपास, यहाँ पर अगर बड़ा ब्रेकआउट मिल जाता है तो यहाँ से जो रैली आएगी काफ़ी तगड़ी रैली यहाँ पर से आ सकती है और स्टॉक सीधा अस्सी रुपये का टारगेट अचीव हो गई होगा। अस्सी रुपये का टारगेट यहाँ से क्लियर दिखाई देने वाला है। और वही अगर देखा जाए तो स्टॉक यहाँ से एक यहाँ रिजेक्शन मिला, यहाँ से रिजेक्शन मिला, यहाँ से स्टॉक ऊपर बढ़ा, फिर स्टॉक नीचे आया, फिर ऊपर बढ़ा और यहीं पे सपोर्ट लेके ऊपर जाने की कोशिश कर रहा है। तो यहाँ पर गाइस लेवल सही है, क्योंकि यहाँ पर अगर देखो जो सपोर्ट मैंने बताया उसी सपोर्ट से रिजेक्शन लिया था, उसी जगह पे सपोर्ट लेके ऊपर गया था, तो इसीलिए हम कह रहे हैं कि यहाँ से सपोर्ट लेके अस्सी रुपये का लेवल यहाँ पर अचीव हो सकता है। तो एक सिंपल सी स्ट्रैटेजी है BHEL में। पाँच दिन के टाइम फ्रेम पर देखो तीन रुपये पचानवे पैसे तक स्टॉक बढ़ गया है आठ पॉइंट पच्चीस प्रतिशत के हिसाब से। एक महीने में एक रुपये तीस पैसे तक की गिरावट है two point forty five percent के हिसाब से। और छः महीने की बात कर ले तो यहाँ पर तीन रुपये तीस पैसे तक स्टॉक गिरा है गाइस five point ninety eight percent के हिसाब से। और वही अगर देख ले तो मार्केट कैप क्या कहता है तो अठारह पॉइंट जीरो पाँच हज़ार करोड़ का इसका मार्केट कैप है। ओपन हुआ था ये शेयर इक्यावन रुपये जीरो पाँच पैसे पे, लो लगा हाई लगाया था बावन रुपये पंद्रह पैसे का और लो लगाया था पचास रुपये पिचासी पैसे का। हाई की देखा जाए तो अस्सी रुपये पिचासी पैसे का हाई है, देख सकते हो। और तिरतालीस रुपये का लो भी आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। वही यहाँ पर बिल्कुल वॉल्यूम्स तगड़े हैं, तीन करोड़ का ट्रेड वैल्यू, सत्तावन लाख का कॉम्बिनेंट डिलीवरी है। यस्टरडे की बात करें तीन करोड़ का ट्रेड वैल्यू, पचास लाख का कॉम्बिनेंट डिलीवरी है। वन वीक के एवरेज की बात करें तीन करोड़ का ट्रेड वैल्यू है, सैंतालीस लाख का कॉम्बिनेंट डिलीवरी है। वन मंथ के एवरेज की बात कर ले तीन करोड़ का ट्रेड वैल्यू और सत्तर लाख का कॉम्बिनेंट डिलीवरी भी देखने को मिल जाएगा। कम्युनिटी सेंटीमेंट्स के आंकड़ों में 75% लोग बाय के लिए कह रहे हैं, पॉजिटिव आंकड़े हैं, और 25% लोग सेल के लिए कह रहे हैं। तो गाइस यहाँ पर ओवरऑल BHEL के बारे में काफ़ी कुछ बातें हम कर चुके हैं और वीडियो अच्छा लगा वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो। Thank you.